दो चीजे जो आपके काम की है भविश्व से जुड़ी हुई है वो बताना था मेरे सर हमेशा बोलते थे एक बात अगर आप मेनत नहीं करोगे तो वो पंजाबी में पंजाबी रहती है जो भी लेंग्विज रहती है बाजी ले जावेंगे कुट्टे ऐसा बोलते थे बार ब भाव समझने की कोशिश करो तो बार बार यह बोलते थे आप मेनत कर लो आप अगर आप टॉपर मेनत नहीं करोगे तो बाजी ले जावेंगे कुट्टे मतलब क्या होता है मतलब यह होता है आप मेहनत करते हो ना आप इमानदारी दिखाते हो ना अपने काम में आप जानते और उसके बाद भी आप मेहनत नहीं करते हो और उस पोष्ट पर नहीं पहुँझते हो तो होगा क्या वहाँ पर एक नालायक पहुच जाएगा जो कि उस पोश्ट के योग नहीं होगा जो कि उस पदवी के लायक नहीं होगा वो नालायक होगा और उस पदवी का वो दुरुपयो कर रहा होगा तो हमारे सर उसी को नजर में ध्यान में रखते हो बोलते थे मेहनत कर कर लो नहीं तो बाजी ले जावेंगे कुट्टे और वो कुट्टे नोच-नोच कर जो है वो सब को परिशान कर रहे होंगे समाज का दुरूपयोग समाज को नुकसान पहुचा रहे होंगे तो मुझे आज भी याद आता है कि भाई साब मैनत अगर आप नहीं करोगे अगर आपको लगता है कि आप अच्छे इंसान हो आप किसी अच्छे पदवी पर सरकारी पदवी पर समाज की पदवी पर किसी भी अच्छे पदवी पर हो सकते हो लायक हो सकते हो काबिज हो सकते हो और आप लोगों के अच्छा ही फैला रहे होगे, लोगों में लोगों का misuse नहीं कर रहे होगे और अपने आपको अच्छा मानते हो ना, तो महनत करना पड़ेगी, अगर आप महनत नहीं करते हो तो उस पदवी पर कोई ऐसा व्यक्ति बैठेगा जो की लोगों को नोचेगा, एक कुट्टे की तरह, तो बात बस इतनी जरासी बात है लेकिन बहुत सोचने वाली बात है कि यदि आप अपने आपको अच्छा मानते हो तो आपको महनत करना पड़ेगी, इस समाज के लिए, इस देश के लिए अगर कुछ करने की कर रहे हो, कुछ करने की चाहर रख रहे कि नलायक को नहीं पहुचाओगे, अगर आप महनत नहीं करते हो, अच्छे होते हुए भी तो उस पद्वी पर कोई नलायक बैठेगा, और वो भारत को और भारती समाज को शर्मिन्दा कर रहा होगा, तो बात के वाल इतनी है कि महनत करना पड़ेगी, ताकि बाजी कुट् है न, महनत करना पड़ेगी, नहीं तो फिर वो, अगर वो कुट्ता वहाँ उस पद्वी पहुच गया, तो फिर समाज का नुकसानी करेगा, है न, और उसके जिम्मिदार कौन होगे, जिम्मिदार आप होगे, तो कि आपने महनत नहीं करी, आप जानते थे कि आप उस पद् बोलने थी, मेरे सर की बात याद आ रही थी, बहुत दिनों से में बोलना थी, इसलिए, आप मैनत नहीं करोगे, तो बाजी ले जाएंगे, कुट्ते, कंटिन्यू करते हैं, दोहा और चौपाई, बस याद रखना, बाजी ले जावेंगे, कुट्ते, वो आज भी सर की बात कानों में गुंचती है, बार-बार, मेरे ख्याल से गण आ गया होंगे, आपको अब गण से आ गया, आप बढ़ते हैं, गण आ गया, आपको समझ में, मेरे ख्याल से इतने ज्यादा, इंपर्टेंट नहीं हो, अब छंद के प्रकार किते प्रकार क्योंते हैं, थोड़ा सा देख लेते हैं, आपको कौन से आएंगे और बार, मातरिक चंद फिर से तिन पकार को सम्मात्रिक, अर्ध मात्रिक विशमत. मैं फिर बोर रहा हूं, नहीं आएगा इतना दीम स्टी में, लिकिर हमको किवल दुहा और चौपाई पढ़ना है, ता हमको पता भी तो होना चाह जबनेगा नहीं कि सिंपल टेफिनेशन लिखोगे तो इंप्रेशन अच्छा नहीं बनेगा इसलिए पता हो लगुरु लगुरु के अधार पर हम गणना करतें तो मांत्रिक चंद बोलते हैं वर्नों के जैसे माली यहां पर लिखा हुँ चन्द के प्रकाद अगर इसको करना ऐसी एक दो तीन चार ऐसी गरना की जाती यह यह बन है सब वर्मों के आधार पर गरना की जाती है तो उसको वान इक चन्द बोलते हैं और मुक्तक चन्द में दोनों का मिक्षर होता है मातरिक वानिक दो के कौन सा इसमें चूपाई है क्या कि दुघा सोठाएं कि विज्ए दो और चूपाई है तो चौपाई कौन सा मात्रादंगे सम यहाल रखेंगे रिंग机 में समात्रिक चन्द ज पाई इसकि चार चरण और सोला मात्र जान चान तो सभी चरण में स springs मात्र आइंगी तो सोलह मात्रा होंगी क्योंकि इस इस तो फिर फुरति कर देख रही तो इसने अध्यान को जो है वो अर्ध सम्मात्रिक चले इंदें जी तीका अर्ध सम्मात्रिक है मतलब लग अम्हों कर रहा हूं आप बात में पर देख सकते हों तो तो दोहा जो है वह अर्द सम्मात्रिक है अर्द सम्मात्रिक मतलब जो कि आपनाया है जो दोहां उर्द सम्मात्रिक मतले होंगे इसरों दूस्थे मों में आपा दःगे आपको चाहिए लिएज़ तो आपसे बन जाएगा यहाँ पर देखते हैं कि कुन सा चौपाईगा चौपाईगा किते अच्छी लाएन देखो यह तो याद भी होगी आपको जाए हनुमान ज्यान सब्सक्राइगा चौपाई में जो है वह किती किती मातरा होती है उन्होंने स्टार्टिंग में बतादी इसनी अब बताओ सब्सक्राइगा चौपाई आप मुझे बताओ किती मातरा होती है चौपाई में अभी जश्च बताया था गया सोला हर एक चरण में सोलाव मातरा हे उती हरेदी क्लेट करके देखते हैं अपन से बनता आके नहीं यह देखो पहला चरण यह है दूसरा चरण यह है दिधा स्लम्हाट करके देखते है एक छोटा होगी मात्रा इसलिए बड़ा होगी मात्रा दो गर Virtual करो तो इसमें देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नूदस ग्यारा बारा तेरा चाओधा पंद्रा सोला है ना अब होगा क्या अगर आप इसकी प्रेक्टिस नहीं करोगे लिखके तो तीहू में क्या कर दोगे जैसे तीहू में बढ़ाओ की मात्रा लगा देज बढ़ा कि मात्र लगा दोगे दो मात्रा करोगे बोलोगे आता सत्रा वह सथिए लिखकर देखना जरूरी है कि यह निकित्ति साहीं मात्रा होगी इना और मात्राओं की करके बता देना वह बहुत अच्छा होगा अगर मात्राओं की क्योलेशन बताते हो तो बिल्कु सिंपल सा है मेरे किया से कर लोगे आप हाँ तो यह है चोपाई का उधारण इसके बाद अपने बात खत्रम जाएगी मात्री चनकी के लडोई है तो पाई का और कोई सा उधारण भी आपने कौन सा याद किया कोई बताएगा मजे मंगल भबन मंगल आड़ी यह स्थाइड रवह सुधाशर ताजर बिहारी महाबीर बिन भाहु अनमाना राम जास जास आप बखाना लिखकर देख लिया कि अधिया मात्राइब कर लिया वह रगुकुल रीती सदा चलिया जाए पर वचन जाए तो इसमें तो दो ही चरण हो रहे हैं चार चरण कैसे लिखोगे जरूरी एक चार जी हां परिभाशा बोर रही है जरूरी होता है सब में अगर आप परिभाशा में जान रहे हो तो चार चरण होते हैं गलती ना करना डेफिनेशन में बोला गया यहां पर चार चरण और सोला मात्रा है अगर लिख रहा हो तो मेरे ख्याल से तो लिखना चीए आप टीचर की बेसिक कर दोगे नहीं तो कि उसके बाद श्री गुरू चरण सरोज रज में लिखा हुआ है दोए में आपको इसा भी लिख सकते हो कि उसमें मात्राओं की गढ़ना करोगे एक बार आवत ही है अर्से नहीं पर देखें में को याद है कि नहीं क्योंकि देखो लिखने में क्या गलती आती है तो मैं सामने यह सिद्ध हो जाएगा आवत हीए हीए नहीं है हीए होगा यह गलती होती है मालम आवत हीए हर शय नहीं नैनन नैनन नहीं सनेह तुलसी तहां आयटिंग पर मत जाना तहां न जाएए कंचन बरसे मेग कि कोई मुझे इसका अनुवाद क्या होगा इसका मतलब कि मैं पहले बोल चुका हूं प्लास में तुम लोगों से देखते कि तो पता है कि नहीं पता है बताई हो आवत दो मात्रा एक मात्रा एक मात्रा चोटी के मात्रा एक मात्रा एक मात्रा एक एक दो और एक और एक आपको मालूं होना चाहिए दोहे में दोहे में पहला चरण पैचाने पहले तो इसमें क्योंकि मैंना अभी बताया नहीं चरण आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि यह पहला चरण है है पहले पlor इसके बाद दूसरा कि इसके बाद यह तिसरा और यह कोच था बताऊ 2 में पहले दूसरे तीसरे जान पहले और तीसरे चरण कंत नहुकर है में कि है उटेरह और दूसरे वर चौथ है में अ यह ज तु है ना पहले और तीसरे में तेरा और इसमें ग्यारा ग्यारा कालक्रेट करते हैं दो तीनस चार पाथ छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा नहीं हो रही यहां पर आवद्षी नहीं नहीं चने तो यहां पर 13 तो फिसका 13 यहां पर विगिंग लो एक दो तीन चार पाँचछ छे तत्य आठए नो फने तसे ग्यारा बारह मिरते एक फिसके बाद यहां पर जो है पाण को कितीं तो मंकी मात्रा में कौन सी आती एक आती दो ऐसे दो ऐसे दो चार पांच 6 7 8 9 10 11 11 11 पिर तौह दो एक तीन चार पांच 6 7 8 9 दस 11 में गलती होती है लिखने में आप रड तो लोगे लिखने बैट यह तो देखो कि तुरंत उसको दो करने पड़ा कि मैंने स्टार्टिंग में कन्फिजन बताई दिना यहां पर कन्फिजन हो रही है क्यालकुलिटिशन में ठीक हो गई कि अगर ही एक अगर आप ऐसा भी लेखते हो यह लेखते हो तो भी सही हो जाएगा वो ही यह है ना तो भी दो मात्रा क्यालकुट कर रहे हों इसलिए वह रहे हैं कि उधारण भाई साब लिखकर देख लीजेगा दोनों बहुत इजी से चंद है कोई टफ नहीं है धेल सार उधारण पड़े हुए आप बिल्कुल लिख सकते हो है ना चंद पर कोशन आ सकता है चंद किसे कहते हैं उधारण सही समझाइए या फिर चौपाई चंद किसे चौपाई का एक उधारण लिखिया मात्राओं की गर्णा भी कीजिए पूछ सकते हैं तो आपको उधारण लिखना आना चाहिए एक बार लिखने की प्रेक्टिस प्लीज कर दीजिएगा मेरे ख्याल से आप कि भाई साव mpbsc.nice.in अभी तक कोई ऐसा वो नहीं आया है कि वैक्सीन साटिफेक्ट ले जाना है कि नहीं है ना रोल नंबर के लिए कल के छुटी रहेगी रावदार जैनती कि किसी ने हेल्प लाइन पर पूछा आप लोग को इसकूल में बोला गया क्या कि वैक्सीन साटिफेक्ट लाना है कि एक्जाम में कि अशे का है नहीं क्या है है लो कि नहीं है किसी गवर्मेंट से पुछा था क्या किसी ने अरे बाई सावी क्या निकाल दिया मैंने कि कि करें चाहें कर दो कर कर प्रतिशत विष्णेश्रात्माग प्रश्ण होगे विष्णेश्रात्माग प्रश्ण मतलब विष्णेश्रात्माग मतलब आपने पढ़ाई करिये के नहीं 20 प्रतिशत होंगे मतलब मन से लिखने पड़ेगा उसमें वह वह चार नमर वाले जान से मन से लिखने वाले लिए जब कावगन में पदिसाहित का इतिहास भक्ती काल अधुनिक काल चायावाद प्रयोगाद नहीं कवीता अभी परिचाह भावार्थ प्रश्ण आएगा इसमें से अग्यावार्थ पक्का है चार नमर में जाएगा और विष्ण वेश्वेस् पूछा जा सकता है कि इसमें भी हां भी जिस वो पद्धसाहित मेंने दिया है भक्तिकाल और दो निक लोड़ प्रयोगाद नहीं कवीता दिया हुआ है दो मिट अच्छाइब अच्छा पेवल भक्तिकाल दिया हुए हाँ है आधुनिकाल का आगे डारेक्ट आधुनिकाल ज्यादा फोकस करना है ना आधुनिकाल ज्यादा आएगा और दो मिट चार नमबर में कभी पर ही जायेगा जाएगा बिए मोडल पिपर में भावाज दिया है कभी पर चैनल नुम्मर में आएगा इस नहीं है कभी परिष्ट में बोग पूछ देते हैं बाशा का पीस्ता बता दो सिल्प प्रगत पीस्ता शैली की विस्ता ऐसे पूप अब भाई साव मतलब जीवन परिष्टा रटने की परिष्ट की परिवाशा चंद मात्रिक चंद दोहा चौपाई मात्रिक चंद में दोहा चौपाई के अलग का अनुप्रास रूपा कुपमा उत्पेक्षा मानवी करनो पुनरुक्ति प्रकास चलो यह पूचना है यह बदा पढ़ाना है तुमको ठीक पर उसके बाद गद् निपार शब्द आ रहा तो तुमने पढ़ लिया वाच्य क्रिया के भेद वा क्रिया विश्रेशन समुच्य बोधक मोहावरेवा लोकोक्ति अनिखाती शब्द समाज विग्यापन लेखन सूचना लेखन तो तीन नमबर में आएगा यह सूचना लेखन यह विग्यापन ल लेखन हिंदी में प्रेक्टिस करें तो लोगने सूचना लेखन आ सकता है तो तीन नमबर में आया गए यह सूचना लेखन बागी सब दो नमबर वाले कुशन है कि अध्याइजमेंट इंग्लेश में करें होंगे हंदी में करें अभी आपके में दिये थे आगे यह और सूचना लेखन यह वह वह भी दिया ता थिवा में आया थे एक देख दूस्टेक है अधार लिखना पढ़ेंगे प्रतिका से क्वेकोशन आ रहा है कि प्रतिका भाग दो पाठी पुस्तब पर आधारीas 2 नमर का एक कोशचन पत्रलेखन अपचारिक अनुपचारिक दोनों आ सकते दोनों आंगे दोनों में लिखना पड़ेगा कोशिश करन अनूपचार यह पत्र देखने की इसमें भाश लेकर मतलब लखने को आएगा कोई सीरशक दे दिया जैसे को रोना को दे दिया उस पर एक पेराग्राफ लिखना है कि वसमार लेखन तो एक निभनद लिखने को आएगा चाह नंबर में तीन नंबर में पेरग्राफ राइटिंग आएगी इसके कोई होते हैं विशेश तरीके होते हैं कि ऐसा लिखना चाहिए एक पेरग्राफ खेर तुम जैसा भी लिखो के विशिष्ट बार्शा का यूज़ करोगे तो ज़्यादा चराएगा बहिए दो में दशबी आए वह दो नहीं हाँ ददवी गई हाँ बहुत है और यह जो नहीं दो भावार तो रिसमें व्याक्षा करने को दिए वह उसमें चार्ट नंबर करें तो ऐसा पेपर में तिन दुनी होगे लगा कभी परिचे पूछने चाहर नंबर में कि हो सकता है तो यहां पर प्लियर इस प्लियर इस प्लियर निए और गद्धे खर्ण्ड में दिये व्याख्यां वह विचानल में पूछिए ना मॉडल पेपर में तो फिर मॉडल पेपर के अनुसारी आएगा अगर्ण प्रिपेर फॉर्डवर्श कि मैं तो यहीं बोलूँगा अगर्ण के व्याख्या अब को तयार है ना चींदली तयार हैं ना सीए कि कभी परिच्ए आ सकता है चार नमर में उससे जदा फायदा होगा आपको यह लेकिन बाहरा है टोटल मिलाकर तो कितने करेंगे में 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 के नाम बता दे रहा हूं में में जो इंपोर्टेंट है वो कर लो तैंट में लगभग लगभग किया जा सकते हैं एक काम करो दो बुक में से सामने वाला पेज प्लाफब चार-चार है चार-चार याद कर लोगे तो काफी में देख ले रहा है कि मेर पास नहीं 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 टे जबस करेंगे अगला जो नाम है आपके काविखन में जायर सी बात है सूर्दास और तुलसी दास दोनों इंपर्टेंट है बहुत कॉमनली नहीं नहीं सूर्दास और तुलसी दास इंके याद करेंगे अगला जो नाम है सूर्कांब्रपाथी निराला बहुत फेमस ब laugh है इनका तीसरा इनका नाम हो जाएगा चाथता जैशंकर प्रशाद चार नाम हो गए जैशंकर प्रशाद और सबस्क्राइब झाट गण भी इसमें शामिल है न चलब यह चार है कभी Joint शूर्दास तुलसी दाश शूर्कांट्रे पार्ठी जैशंकर प्रशाद इन में से एक दिख जाएगा नागर्जुन है कि हाँ नागर्जुन भी इंपोर्टेंट है लेकिन आप इस पर ध्यान देना इन में से मिल जाएगा पक्काई सूर्दास तुर्दास सूर्कांटर पार्टी निराला और जैसंक्तर प्रशाद यह भी देख लेना कि यह ने क्रतिका तोटल सत्रा चैप्टर तो यह क्या है भाई फिर यह गदखंड क्यों लिखा है इन्होंने वह वह साइग वाचन की भूप है तो इसमें से नहीं आएंगे क्या है यह आएंगे ना सब आएंगे लिए पहले से दो बुक होती थी पदखंड और गदखंड यहां पर पर में उपढ़िया गद में यहां कहां से आ गई पदकीबु में गट कहां से आ गई तो हमें छेटीच से देखने दूसरी कोन से नाम है कि क्ष्टिका वसाइग वाचनः तो उसमें से नहीं आएंगी मतलब मतलब चलो ठीक है मतलब दो इबुक है ना ज्यादा तो नहीं है मतलब इसमें से और बता दो ठीक है चितिज और कृतिका संचैन भाग दो स्पर्ष हाँ ठीक है आप समझने आ गया है दीखक परीचे पूरा के पूरा है क्रतिका में लेखक परीचे दिया हुआ है कि इसमें भी दिया है क्रतिका करें कि नहीं करें पड़ेंगे तो इसमें और देखलो लेखक में कौन से इंपर्टेंट है लेखक बस इतने से याद करना पड़ेंगे तो सही है पानिपूरी के बहुत ज्यादा है पहले लेकिन अब तैंक में आ गया है तो पानिपूरी है जरूरी है ना राम्रक्ष पेनिपूरी इंपर्टेंट हैं फिर उसके बाद भाई सब्सक्राइब बहुत कॉमन नाम है महाविर प्रशाद्वेडी बहुत कॉमन नाम है याद को यह दो में बोर रहा हूं बाकि दो तुम्हाएं मर्जी से जो पसंद आया तुमको जो चैप्टर अच्छे लगे हो ना वह कर लेना स्वयम प्रकाश नेटाजी का चश्मा यश्पाल लखनवी अंदाज मनुभंडारी यतिंद्रमेश्र यह दो में वह रहा हूं बागे तुम करने अपने मर्जी से लेखक परीचाहिए बिसे चांस इसका में आने के लेकिन बसक्राइब पढ़के जा सकते हो क्योंकि अगर लिख तो सको कुछ तो उनके बारे में और याकिन मानों चैप्टर अगर पढ़े होंगे आपने वह चैप्टर में से जो जो उनको कावी की विशेशता देखिए वह जरू लिखे ना एक भविश के लिए बात बता रहा हूं अभी तैंध क्लास तो कंप्रीट हो गई याद तो प्लीज इसे खोजने की कोशिश करना कभी पढ़ रहा तो से पूछो कोशन इसमें रस कौन सा यूस किया है इसमें चंद कौन सा यूस किया हुआ है प्लीज पूछो अपने आप से उससे तुमको कभी की मदद मिलती है कभी रचना दिखने में मदद मिलती है ताकि तु अब उसके बाद बात कर लेते हैं अपन अलंगारों की पुनुरुक्ति प्रकाश अलंगार मानवी करन अलंगार कि निपार शब्द देख लिए ना कि अनुप्राष तुमको आता होगा रूपक को आता होगा में तो खाए उसकी कीमत ऊकाना पड़ेगी व्कमा तुमसे अपना बदलने लेगा फैसे मजा कर हूँ आप उपमा जो होता है उपमा का मतलब हो जाता है किसी चीज से कि तुलना करना जैसे प्रेमी अपनी प्रेमी का कि तुलना चांद से करता है कहीं जगा पूल से करता है तो वहां तुलना की जाती है जैसे मैं अपने स्कूल के तुलना ब्रक्ष से करता हूं तो हर चीज उपमा अल पुत प्रेख्षा लंकार देख लेते हैं कि अब कि अब कि अब कि अब जब समानता होने के कारण उपमे supports कोन है और समभावना हो तो ऊपमे कोन कोन है बताएगा मुझे उपमे कौन है और उपमान कौन है वह गुद पmare है गजह से लोग हुद जैसे प्रेमी जो है आपनी परेमी का की टुलिक्सर कर रहे है चांब कर दो तो चांद जो है वो में हो जाएगा और मतलब हो जाएगा जब समानता होने के कारण मतलब प्रेमीका में उसको उसको चांद दिखने लगे उपमान होने की करनक की जाए है संभावनाओ वहाँ पर उत्प्रेक्षा लंकार होता है यदि पनती में मनु जनु जनहु जानौ मानौ निश्च इव जो आदी आता है वहाँ उत्प्रेक्षा लंकार होता जैसे ले चला साथ में तुझे गनक जो भिख्षुक लेकर सोई सिरख पढ़ गया उसका वहीं मानों अरुण रंग का घडा हो नेत्र मानों कमल है उपा हैं उपर दिये हование धारण में नेत्र उप में की प्रग्ण法 करने के लिए किया गया है तो इसमें यह शब्द दिखे जाएंगे आपको जहां पर भी मनु जनु जनहु जानो मानो मानहु निश्चय इव ज्यों यह शब्द आते हैं वहां उत्प्रेक्षा लंकार होता है यह इन शब्दों को लिख सकते हो आप चाहो तो करने की कल्दत cathedral हो रही है जहां में में मुपमान होने की कल्द ना कीजा ह। हुपमं में में मुपमान होने की कल्दकी जाएं डिर रहा हूं के नहीं dealing इसम है कोई मुझे सुना हुआ मोहावरा क्यों नहीं देख सुना हुआ इसमें अहां हम इस तो नहों अधारन क्यों नहीं समझ में आ रहा उत्रप्रेक्षा के आप लोगने याद कर रहे हैं क्या नेत्र उपमें है जिसकी कमा की जारी किस से कमल के समान होने कमल जो है तो यहां पर डेफिनेशन में वाला याद रहाएँ उपमान हो जाएगा उपमान की जाए वहां पर यां संभावना हो वहां पर उत्रप्रेक्षालंग कर में मनु जनु जनहु जानो मानँ निश्य इव जयों आता है वहां उत्रप्रेक्षालंग कर जैसे ले चला कभी कहता है कि विधातूरे को ऐसे ले चला मानों को बिख्षु सोना ले जा रहा हो कावियांश में जियो श्रब्द करिस्मार हो रहा है वहां कनक उपमे में वास्वन उपमान में याद रखिएगा बिल्कुल याद रखिएगा जो भी उधारन लिखो बहुत अच्छा होग और जहां पर उपमे रुपमान होता है उपमे और उपमान होता है तो भाई साब आपको पहचान भी आना चाहिए धुर्याष लेना चाहिए तो फ्लीस आप जो भी दोहा लिखो उसको नीचे वह उपमे कोन है और उपमान कोन है ये ख्लेरिफ् Mia करना वो जरूरी है अगर आप पूरे मार्क्स लेना चाहते हो कोई कमी नहीं चोड़ना चाहते हो उधारन का पर आज खतम करते हैं क्योंकि मुझे खतम करते हैं क्योंकि मुझे थोड़ा सा काम भी है कि अब दिखाऊंगा मैं साइनस क्लब में जरूरी नहीं है बिलकुल भी आना बिलकुल भी नहीं है अगर बोर हो रहा हो तो पर आ सकते हो साइस लब में जरूरी बिलकुल नहीं है क्योंकि मूवी दिखा रहा हूँ है जै गुर्दे है कि बडिया जै गुर्देव जै गुर्देव जै गुल दिया जै गुल देव